में अभी हमारा घर का लाटीन में हूँ और मैं आपको एक मतलब मस्त चीज देखाना चाहूगा वो चीज यह है कि यह देखो यहां से पानी निकल गया जो कि मुझे बहुत थी मतलब मैं तक डर गया मैं तक डर गया मैं यह चीज आपको दिखा रहा हूं इसलिए क्योंकि मैं लगभक लगभक नहीं मतलब जब से हमने यह लाटीन बनाया तब से मतलब दो-तिन महिने के बाद यहां एक हर दिन एक ना एक मैढक रहता ही रहता है यहां पर जब से हमने लाटीन बनाया मतलब कभी ऐसा दिन नहीं है कि हम वहाँ पर मैढक नहीं देखें मतलब बनाने के कुछ महिनों से कंटिनियोसली मतलब आज देखा रहा हूं काल भी रहेगा परसों भी रहेगा फिर परसों भी रहेगा मतलब ऐसा दिन ही नहीं है तो मतलब यहां पर नहीं रहता होगा यहां तो मुझे लगा कि आपको भी थोड़ा बहुत इसको दिखा देना चाहिए यह भी ब्लोग में ले आगे मतलब आना चाहिए क्योंकि यह भी तो हमारा पैबली में वरक आही है तो फिर क्या गाइस चल एक गाना गाना चाहता हूँ मतलब याद आ गया तो फिर गाते है एक दिन भी एसा ना गया जो में ड़क तू में ड़क यहां ना बेठा एक दिन भी एसा ना गया जो हमने तुझ जो हमने तुझको देखा ना था हर दिन हर रात जब भी हमने लाटीन आया तुझको देखा ही था तुझको देखते ही रह गया इसी तरह और क्या है हम थोड़ा अच्छे सिंगर नहीं है मतलब कमपजिशन भी उत्रा अच्छा नहीं गया तो फिर चलते हैं किस तरह करते हैं मतलब कुकिंग किस से करते हैं ऐसे लगडी को जला कर मटके में चावल पकाकर पकाते हैं और क्या और कुछ नहीं और इस तरह इस तरह इस तरह विंटर सीजिन में बैसिकली हम करते हैं कुकिंग क्योंकि यह थंड की टाइम है हेलो फ्रेंड्स आज का मर्निंग भीव दखो कितना सुन्दर है कितना निर्मल है कितना पवित्र है कितना अच्छा है नहीं सच में यार बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि कुछ दिन कुछ दिनों से सुभात से मतलब हर तरफ हर साइड में बस फोग ही दिख रहा था मतलब आठ नो बज तक दिन के और आज बहुत सुन्दर दिख रहा है ये निचे में जो मतलब ग्रास हम कहते हैं वो अच्छे की मतलब मुक्ता लग के रहा है सित्रा दिख रहा है और इधर साइड भी नजारा बहुत सुन्दर दिख रहा है मैं आपको एक गाना गा के सुना देता हूं मतलब मौसम को थोड़ा और भी रंगिन कर देते हैं एक गाने के साथ वैसे गाना का लिरिक्स मतलब थो समझा चैना भी नहीं मतलब मैं जो कुछ भी गा दूगा यार कुछ यशा ना मतलब आप रिदिम को समझे बस रंग जाऊंगा आप भी गाने के साथ तो फिर गाने सुरू करते हैं यह बाहिक वाला जाने के बाद तो गाना कुछ एसा रहेगा इधर सांध में इधर साइड सुन्दर दिख रहा है हम इधर साइड भ्यू करके हम गाते हैं गाइस हाँ इधर साइड एक भी दिन ऐसा ना गया मैंने तुझे याद ना किया साथिया बेलिया यार पता नहीं यार गाना क्या क्या इतने दिनों के बाद मिले हो जरा बताओ मुझे सनम कितने दिनों के बाद मिले हो जरा बताओ मुझे सनम इतने दिन तुम कहां रहे, कहां रहे नहीं या पर कहां थे, इतने दिन तुम कहां थे, मुस्त गाना है यार, मेरे को लिटिक्स थोड़ा आता नहीं, मैरे पता नहीं, मेरी तो सुहा और साम, तेरे इंतिजार में कटे, मेरी तो सुहा और साम, तेरे इंतिजार में कटे, साथिया बिन तेरे, फिर लिरिक्स मुझे पता नहीं, कितने दिनों के बाद मिले हो, जरा बताओ मुझे सनम, कितने दिनों के बाद मिले हो, जरा बताओ मुझे सनम, इतने दिन तुम कहां रहे, इतने दिन तुम कहां रहे, इतने दिन तुम कहां रहे, इस तरह सुभा सुभा इस्ता मतलब रास्ते में गाना गा के साइक्यल से मतलब मौसम रंगिला यार मस्त लग रहा है, और चेहरे में थोड़ा थोड़ा मुस्कान भी है, क्योंकि कोही मुझे अभी नहीं दिख रहा है, मैं क्यामेरा पकड रहा हूं मतलब मौबाइल, और एक गाना हो जाए गाइस, मैं गाना और यह गाके सुना देता हूं आपको, और जोकि मैं जब भी यह रास्ता पर जाता हूं तो फिर मैं इसको नजर करते हूं यह दखो यह यहां पर एक स्कूल है और स्कूल मतलब जितना भी स्कूल के खर्चें हुए हैं वहां पर लिखा गया है मतलब किस ने किया और जो मतलब कांट्रक्टर किस ने थे और कितने पैसा खच किया गया है और इधर आप देख सकते हो एक मजाक चीज यह हुआ है जो टू लाक गया है किस तरह लिखा गया है देखो टी-ओ-डोबलू लिखा गया है कोई वात नहीं कोई बाद होता है तो बड़ी-बडी-ड depende में छोटी-चोटी बात होती रहती है है इसको लेखर कोई टेंसन ने नंने का नई यह यह बाबर के सथाई chi यह बाबर के स्टाइलर है यह दो को आइज मुनाज हुमे तो सुरात ही लकिन कपुत्तर अकिलात ही मुनाज हुमे तो सुरात ही लकिन सार अकिलात ही कपुत्तर कपुत्तर जा जा कपुत्तर जा यहां पर प्रिफेयर बैठ जो खेलते हैं यहां पर बैट के मतलब कर वींटर σीजिन में आग लगा देते हैं यहां पर लकड़ी से और फिर यहां पर बैठ के फ्रिफेयर खेलते हैं